नमस्कार, मैं सुशील पाल। कांग्रेस नेता राहुल गांधी मंगलवार को जयपुर पहुंचे। राहुल गांधी ने यहां युवा आक्रोश रैली को संबोधित किया, जिसमें राहुल के भाषण का पूरा फोकस युवाओं और देश में बढ़ती बेरोजगारी पर रहा। इस पूरे कार्यक्रम में करीब 24 मिनट की स्पीच में राहुल गांधी ने 29 बार युवा शब्द का इस्तेमाल किया।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
संबोधन से पहले राहुल गांधी ने एनआरयू यानी national register of unemployment launch किया। उन्होंने कहा कि एक ऐसा रजिस्टर बनना चाहिए जिसमें तमाम बेरोजगारों का नाम दर्ज हो। इसे हम पीएम के पास लेकर जाएं और बताएं कि आपने युवाओं से वादा किया था और अब तक कितने बेरोजगार घूम रहे हैं। राहुल गांधी ने अपने संबोधन में युवा के साथ कई मुद्दों पर बात की। इस दौरान उन्होंने तकरीबन 18 बार नरेंद्र मोदी पर भी निशाना साधा। वहीं 6 बार बेरोजगारी, 3 बार जीडीपी और जीएसटी पर बात की। इसके साथ सीए, एनआरसी और एनपीआर पर सिर्फ एक बार राहुल गांधी बोले। लेकिन इन सब के बीच राजस्थान में कांग्रेस सरकार पर कई सवाल युवाओं और अजमेर उत्तर के विधायक वासुदेव देवनानी ने उठाए। अजमेर के ही सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय के विद्यार्थियों का एक चौंकाने वाला वीडियो सामने आया है। वीडियो में मुंह बांधकर एक छात्र कॉलेज प्राचार्य डॉक्टर मुन्ना लाल अग्रवाल पर जबरन जयपुर में राहुल गांधी की युवा आक्रोश रैली में ले जाने का आरोप लगा रहा है। वहीं कॉलेज से बसों में स्टूडेंट्स और स्टाफ को बैठाकर रवाना करते हुए डॉक्टर अग्रवाल का वीडियो भी मीडिया के सामने आया है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर खुद इन विद्यार्थियों ने वायरल किया है। वीडियो को गौर से देखने पर मुंह पर कपड़ा लगाकर प्राचार्य पर आरोप लगा रहे विद्यार्थियों का वीडियो एक दिन पहले का है, जबकि कॉलेज में बसों में स्टाफ और विद्यार्थियों को बैठने का जो वीडियो आज दिखाई दे रहा है वो आज का ही लग रहा है। हालांकि MTTV INDIA इस वायरल वीडियो की कोई पुष्टि नहीं करता है। और इन सब के बीच प्रदेश के पूर्व शिक्षा मंत्री और भाजपा के विधायक वासुदेव देवनानी ने राहुल गांधी की रैली में भीड़ जुटाने के लिए सत्ता का दुरुपयोग का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि कॉलेज प्रशासन ने शिक्षकों के लिए आकस्मिक अवकाश घोषित किया ताकि वे जयपुर में राहुल गांधी की सभा में भाग ले सके। देवनानी ने आरोप लगाया है कि कांग्रेस सरकार का यह कृत्य लोकतंत्र विरोधी है। किसी भी शिक्षक को इस तरह रैली में भाग लेने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। चलिए सुनिए प्रेस वार्ता में वासुदेव देवनानी ने और क्या कहा।
आज जयपुर में कांग्रेस की युवा आक्रोश रैली पूरी तरह नाकाम और असफल रही। युवाओं ने सिरे से युवा कांग्रेस को, राहुल गांधी को नकार दिया, जबकि कांग्रेस ने सारे हथकंडे अपनाए, जिसमें कई शिक्षा विभाग के प्रिंसिपल्स ने कांग्रेस के एजेंट के रूप में काम किया। विशेष रूप से अजमेर के प्रिंसिपल ने तो 100 से अधिक लेक्चरर से ज़बरदस्ती एक आकस्मिक अवकाश की एप्लीकेशन लेकर के उनको जयपुर जाने के लिए मजबूर किया, लेकिन और युवाओं के लिए बसों की व्यवस्था की।
एनएसएस और एनसीसी के कैडेट को भी उन्होंने एक मजबूर किया को वहाँ पे पहुँचे, इंजीनियरिंग कॉलेज के विद्यार्थियों को किया। इस तरह की बातें जयपुर, कोटा, उदयपुर और राजस्थान के अन्य कोनों से मिल रही हैं, लेकिन युवाओं ने इनको सिरे से खारिज किया। युवाओं में आक्रोश तो है, लेकिन वह आक्रोश राजस्थान सरकार की नीतियों के खिलाफ है, क्योंकि राजस्थान सरकार ने 27 लाख बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया था, लेकिन कुल मिलाकर के अभी तक एक लाख से अधिक युवाओं को भत्ता नहीं दे पाए हैं। तो आज भी 26 लाख युवा अपने आप को ठगा सा अनुभव कर रहे हैं कि हमसे वोट के समय तो ये वादे किए, लेकिन आज उन्होंने एक भी साल भर बीतने के बाद उनमें से युवाओं को न तो रोजगार मिला, न बेरोजगारी भत्ता मिला। राहुल गांधी ने जिन तीन मुद्दों को उठाने की कोशिश की, उसमें शायद उनको पता नहीं कि विश्व के अंदर उन्होंने कहा कि भारत की रेपुटेशन कमज़ोर हुई है, लेकिन वो भूल गए कि मनमोहन सिंह के समय या उसके पहले यूपीए की सरकार के समय विश्व में भारत की स्थिति खराब थी और आज भारत एक विश्व शक्ति के रूप में उभर करके आया है। यहाँ तक अमेरिका से लेकर के ब्रिटेन, जापान, जर्मनी, सारे विदेशी के राष्ट्राध्यक्ष आज मोदी जी के को अपना नेता मानते हैं, उनके सम्मान में खड़े मिलते हैं। तो रेपुटेशन के सवाल में खुले रूप से झूठ बोले। और दूसरा, उन्होंने एक देश के को उन्होंने कहा स्पष्ट त्याग युवाओं को आक्रोश व्यक्त करो। उन्होंने युवाओं को भड़काने का और अराजकता फैलाने का जो प्रयत्न किया, उसे भी युवाओं ने नकार दिया। और यहाँ तक के देश को बांटने की बात उन्होंने कही कि मोदी जी देश को बांट रहे हैं, बांटा तो कांग्रेस ने है, जिसने धर्म के आधार पर उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के दो टुकड़े किए। इसलिए विभाजन के विषय में झूठ बोले, रेपुटेशन के विषय में झूठ बोले, बेरोजगारी भत्ते के विषय में झूठ बोले और यहाँ तक के उन्होंने जो भड़काने की कोशिश की, उसमें युवाओं ने स्पष्ट किया केवल उनके भाषणों में सिवाय मोदी फोबिया या मोदी विरोध करते हुए धीरे धीरे मैं समझता हूँ कांग्रेस उस लेवल तक पहुँच गई है कि भाजपा का और मोदी का विरोध करते करते आज भारत का विरोध करने लग गए हैं, जिस भारत के बारे में आज विश्व उसको सम्मान दे रहा है। लेकिन कांग्रेस युवाओं को भड़का करके, अराजकता उत्पन्न करके और जिस तरह से भी सीए और एनआरसी का जो उन्होंने जिक्र किया, इसके आड़ में वह अल्पसंख्यकों की तुष्टिकरण की नीति अपनाते हुए एक देश को इस कगार पर लाए हैं ताकि विदेशी निवेश न हो सके। लेकिन फिर भी मोदी जी के राज में निवेश बढ़ रहा है, युवा अपने पाँव पे खड़ा हो रहा है। और उन्होंने एक बात याद दिलाई कि इस समय जीडीपी कम हो रहा है, सारे विश्व में कम हो रहा है, लेकिन वो दिन भूल गए जब कांग्रेस समर्थित सरकार थी और उस समय कई टन सोने को गिरवी रखने तक की भारत में स्थिति आई थी। वो उस क्षणों को भूल गए कि जब भारत के मनमोहन सिंह की स्थिति में खराब थी, 2014 के अंदर बेरोजगारी जो आंकड़ा था वो 10.55% था और आज 10.7% है। तो ये तो उनकी देन है। इतने सालों तक राज करने के बाद भी वो युवाओं को रोजगार नहीं दे सके, तो उसका 50 साल तक राज तो उन्होंने किया। मोदी जी ने आकर के देश को संभाला है, देश के समर्थक नीतियां बना करके उन्होंने हर एक को सम्मान दिया है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास लेते हुए जब उनको 370 की धारा हटा दी, जब राम मंदिर का जो मूवमेंट खत्म होकर के आज राम मंदिर बनने जा रहा है, तीन तलाक जैसे मुद्दे किया, तो कांग्रेस के पेट के अंदर दर्द होने लगा कि देश की जनता तो मोदी के साथ है। इसलिए आप युवाओं को भड़काने का काम करते हुए और जिस प्रकार टुकड़े टुकड़े गैंग का ये लोग समर्थन कर रहे हैं, मैं सोचता हूँ युवाओं ने इसको नकार दिया। उसका ताज़ा उदाहरण पिछले दिनों जो छात्र संघ के चुनाव हुए, पूरे राजस्थान के अंदर एनएसआई को ठुकरा करके एबीवीपी के अधिकांश कॉलेजों में छात्र प्रतिनिधि इलेक्ट हुए। उससे स्पष्ट है कि युवा भाजपा के साथ है, युवा देश के साथ है और युवा इस देश को एक सर्वोच्च श्रेणी में लाने के लिए कृतिसंभ है और राजस्थान सरकार की नीतियों के विरुद्ध खड़ा है। किसी को रोजगार आज तक इस सरकार ने पूरे साल भर में एक भी विज्ञप्ति जारी ऐसी नहीं की जिससे लोगों को रोजगार मिले। हमारे द्वारा दी हुई विज्ञप्तियों को धीरे धीरे अब रोजगार मिलने लगा है, उसको अपनी गिना रहे हैं। तो न तो बेरोजगारों को रोजगार दे पाए, न बेरोजगार युवकों को बेरोजगारी भत्ता दे पाए, न उनके लिए किसी प्रकार की कोई दिशा दे पाए। तो आज की
इसके साथ ही जयपुर के ज्ञानदीप पीजी कॉलेज के छात्रों के बीच भी एक आदेश चर्चा का विषय बना हुआ है, जिसकी तस्वीरें अब सोशल मीडिया पर वायरल हो गई और उसके बाद हड़कंप मच गया है, जिसमें कॉलेज की तरफ से जारी आदेश में राहुल गांधी की रैली के चलते कक्षाएं नहीं लगने की बात कही गई थी। यानी कि छात्रों को रैली के दिन पढ़ाई के बजाय राहुल गांधी की रैली में शामिल होना था। वहीं आदेश के वायरल होने के चलते राज्य सरकार की जमकर किरकिरी हुई। हालांकि कॉलेज प्रशासन इस मामले पर चुप्पी साधे रहा।